हैं। और give them good culture and thought process, ये बहुत जरूरी है दोस्तों। आपका टीम को अच्छा कल्चर, एक अच्छा थॉट प्रोसेस देना बहुत जरूरी है। अगर आपका टीम के अंदर अगर कल्चर अगर अच्छा नहीं हो, अगर पहले से ही वो टीम के अंदर पे अच्छा कल्चर, अगर अच्छा थॉट प्रोसेस अगर आप नहीं डालेंगे, फिर वो जाते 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 टीम तो बन जाएगा, लेकिन वो मतलब ऐसा टीम, वो टीम कब छोड़ के जाएगा, कब खत्म हो जाएगा, मतलब सोच ही नहीं सकते हो वैसा टीम। हमको सिर्फ टीम नहीं चाहिए, हमको एक अच्छा कल्चर टीम चाहिए, एक अच्छा सोच विचार का टीम बनाना है, ओनली टीम नहीं बनाना है, एक अच्छा कल्चर, एक अच्छा थॉट प्रोसेस का टीम बनाना है। क्योंकि जब टीम में अच्छा सोच विचार आता है, कल्चर आते हैं, मतलब अच्छे लोग बन जाएंगे, तो फिर आपका बिजनेस भी बहुत अच्छा चल जाता है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको हमारा विजन मिशन को समझाओ अच्छा से टीम को। आपका जो भी दो पांच दस जो भी टीम है, डिस्ट्रीब्यूटर्स है, उनको हमारा विजन मिशन को अच्छे से समझाओ और बताइए कि उनको विजन मिशन को फॉलो करना चाहिए। वो हमारा बिजनेस को क्यों करना चाहिए, क्योंकि हमारा कंपनी का जो विजन है, लोगों का भरोसा जीतना, लोगों का अंदर मतलब दुनिया में एक भरोसेमंद कंपनी बनना, ये विजन उनका भी विजन होना चाहिए। ये हमारा कंपनी का मिशन, उसका भी मिशन होना चाहिए, वो भी हमारा विजन मिशन के लिए काम करना चाहिए, पैसा कमाने के लिए नहीं करना चाहिए। उसको बताइए, उनको समझाइए। उसके बाद एथिकल वर्क, हॉनेस्टी, इसको तो पूरा अच्छे से उनको समझाना चाहिए। उनको बताओ काम यहां पर तो इनकम करना चाहिए, काम करना चाहिए, लेकिन एथिकली ही करना चाहिए। दस हजार कमाने का जगह पे एक हजार भी मिले कोई बात नहीं, लेकिन एथिकल होना चाहिए। कभी भी अनएथिकल काम करना ही नहीं चाहिए। वो आप उनको पहले से अच्छा से सिखा दीजिए। अगर उनके, उनको पहले से अगर आप बता दोगे कि एथिकल काम क्या होता है, अनएथिकल क्या होता है, फिर वो कभी अनएथिकल काम पे नहीं जाएंगे। इसलिए आपका ये काम है समझाना उनको एथिकल काम करने का मतलब तरीका क्या होता है, क्या नहीं करना चाहिए, क्या करना चाहिए, अच्छा से समझा दीजिए। पहले से अगर एथिकल वर्क करने का आदत अगर उनके अंदर हम डाल देंगे ना, वो टीम वो खुद वही करेगा, टीम को भी वही सिखाएगा। हॉनेस्टी में रहना चाहिए, हर काम को हॉनेस्टी से करना चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए। ये सब पहले से उनको सिखा दीजिए टीम के अंदर। ये सब चीजों का हमेशा डालते रहिए, एक बार सिखाने से नहीं सीखेंगे, बार बार सिखाते रहिए, बार बार बताते रहिए, डालते रहिए ये बातों को।
उसके बाद हेल्पिंग नेचर रहना चाहिए, कभी सेल्फिश नहीं रहना चाहिए, हमेशा हमसे जितना होगा उतना दूसरों को मदद करना चाहिए। टीम वाले को हो या अलग टीम वालों को हो या बाहर में अलग लोग, मार्केट में जो भी लोग रहते हैं अलग उनको, लेकिन हमेशा हमारा अंदर पे सेल्फिश नहीं रह के हेल्पिंग नेचर रहना चाहिए। हम लोगों को मदद करने का एटीट्यूड हमेशा हमारे अंदर पे रखना चाहिए। उसको टीम में आप सिखाओ, डिसिप्लिन को सिखाइए उनको, डिसिप्लिन हमेशा मेंटेन करना चाहिए। उसका ड्रेस कोड अच्छा रहना है, टाइम पंक्चुअलिटी सही से मतलब साइन टाइम पे आना जाना रखना है, बिहेवियर उसका ठीक ठाक रहना चाहिए। सीनियर का सामने ऐसा करके बैठना, एटीट्यूड मेंटेन करना, ईगो दिखाना, सीनियर का सामने बातचीत करने का तरीका ठीक नहीं है, रेस्पेक्ट नहीं दे के बात करना, ये सबको हम सिखाना चाहिए। अच्छा बिहेवियर कैसा रहता है उसको आप सिखाना चाहिए। ये सब बातों को, ये सब चीजों का आप आपका टीम में सिखाओ। टीम को मतलब बनाने के लिए सिर्फ कोई एक बात बताने से, कोई एक चीज सिखाने से नहीं होता है दोस्त। बहुत सारा बातें सिखाना पड़ता है, बहुत सारे चीजें सिखाना पड़ता है, तब जाके वो एक परफेक्ट टीम, एक अच्छा इंसान वो बनता है। वो सिर्फ काम करना सिखा दिया, काम करते रहो, सिर्फ नॉलेज दे दिया तो चलो नॉलेज लेते रहो, नहीं, हर चीजों पे ध्यान देना पड़ेगा। टीम को मैनेज अगर सही से करना हो तो हर चीज को ध्यान देना पड़ता है, और ये बहुत जरूरी है। अगर ये सबको अगर आप उनको सिखाओगे ना, अच्छा से अगर दोगे, वो एक अच्छा इंसान बनेगा, उसका अंदर का घमंड चला जाएगा, वो लोगों को मदद करने के लिए रेडी हो जाएगा, वो हमेशा एथिकल काम करेगा, हमेशा झूठ नहीं बोलेगा, हॉनेस्टी में रहेगा, वो कंपनी का विजन के लिए काम करेगा, पैसे के लिए काम नहीं करेगा। और तब तो वो तो डेफिनेटली अच्छा बिजनेस तो करेगा ही। अगर ये सब अगर वो करेगा तो अच्छा बिजनेस तो डेफिनेटली वो करेगा ही ना। हमको क्या है ना कि इंसान को बिजनेसमैन बनाने से पहले, एक डिस्ट्रीब्यूटर को बिजनेसमैन सक्सेसफुल बनाने से पहले अच्छा इंसान बनाना है, उसके लिए हमको ये सब करना पड़ता है दोस्तों। और इसमें और एक बात है, लीड बाय एग्जाम्पल। हमको लीड बाय एग्जाम्पल बनना चाहिए। आप जो बोलते हो उसको खुद फॉलो करो, तब टीम ऑटोमेटिकली आपको फॉलो करेगा। अभी ये सब बातों को सिर्फ बता के आप फॉलो नहीं करोगे तो टीम फॉलो नहीं करेगा। हमको लीड बाय एग्जाम्पल करना रहना चाहिए। लीड बाय एग्जाम्पल मतलब जो बातों का हम बोलेंगे उसको हम करना, करना चाहिए। मैं एथिकल काम कर रहा, मुझे एथिकल काम करना चाहिए, साथ में टीम को भी बताऊंगा कि भाई एथिकल काम करो। अगर मैं अनएथिकल कर रहा हूं, टीम को बोलूंगा हमेशा एथिकल काम करो, वो क्यों करेंगे? जो बोलेंगे वो उसको नहीं वो सुनेंगे, जो आप आ, करोगे उसको वो फॉलो करेंगे। आपको लीड बाय एग्जाम्पल बनना चाहिए। आप, आपका सीनियर का फोन आया, आप आ, बाहर में गए हो घूमने के लिए टीम के साथ, बोले सीनियर कहाँ पर हो? आप बोले मैं सर एक फॉलोअप में आया हूँ। देखो आपका टीम उधर पे है, आपका एक डिस्ट्रीब्यूटर है, उनका सामने आप आपका सीनियर के पास झूठ बोल रहे हो, कल वो भी तो उसको करेगा, कल वो आपका पास बोलेगा झूठ। जैसे बच्चों के सामने आप जो करते हो बच्चे वही फॉलो करते हैं, यहाँ पर भी ऐसा ही है टीम के पास भी, आप जो करोगे ना वो लोग भी वही करेंगे। इसलिए हमको लीड बाय एग्जाम्पल बनना चाहिए, हमको हर एक चीजों को जो हम बताएंगे ना वो हम फॉलो करना चाहिए, वो सब सारे कामों को हमको करना चाहिए, तब टीम भी ऑटोमेटिकली करेगा दोस्तों, ठीक है। तो ये good culture, good thought process team के अंदर डालो, अच्छा इंसान बनाओ उनको, फिर देखो वो अच्छा बिजनेस तो डेफिनेटली करेगा, डेफिनेटली बनाएगा। और।